Hello friends, welcome back to my channel, this is Inder Maurya. आज के दिन मैंने कोई भी ट्रेड नहीं लिया क्योंकि मैं थोड़ा सा व्यस्त था और मेरी तबीयत भी थोड़ा सही नहीं है, तो आज के दिन मैंने कोई भी ट्रेड नहीं लिया। तो अभी हम लोग देखेंगे आज के दिन फाइव में प्लस आर एस I strategy और फाइव में नो लॉस स्ट्रेटजी ने किस तरीके से वर्क किया। ओके, तो वीडियो को हम लोग शुरू करते हैं। यहाँ पर देखिए आज के दिन आर एस आई जो हमारा इंडिकेटर है वो कम्प्लीटली साइडवेज ही रहा, ना तो ओवर बॉट जोन में गया ना ही ओवर सेलिंग जोन में गया। तो हमें फाइव में प्लस आर एस I strategy के अकॉर्डिंग आज कोई भी ट्रेड नहीं मिला। ओके, तो अभी हम यहाँ पर देखते हैं कि फाइव में पुल बैक स्ट्रेटजी के अकॉर्डिंग क्या हमें कोई ट्रेड यहाँ पे मिला है। तो यहाँ पर ध्यान से देखिए, अगर मैं यहाँ पे ये जो प्रीवियस स्विंग है इस स्विंग से आ, और ये अपर स्विंग है यहाँ तक मैं फिबोनाची को यहाँ पे ड्रॉ कर लेता हूँ। ओके, तो अगर मैं यहाँ पे तो अगर मैं यहाँ पे फिबोनाची को यहाँ पे ड्रॉ कर लेता हूँ तो आपको यहाँ पर दिख रहा होगा ये एक अलर्ट कैंडल है और इस अलर्ट कैंडल के ब्रेकआउट पर हम लोग को ट्रेड लेना था और यहाँ पर जैसे ही यहाँ पर हम हम लोगों ने ट्रेड लिया होगा तो तुरंत ही मार्केट यहाँ पे नीचे आ गया और उसके बाद मार्केट ऊपर की तरफ मूव कर गया। तो मतलब यहाँ पर हम लोग का यहाँ पर एसएलएट हुआ। अभी यहाँ पर एक बहुत ही इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट पॉइंट मैं चला हूँ बताने, आप लोग उसको ध्यान से सुनिएगा। देखिए, जब पहले मैं इसको यहाँ पे डिलीट कर लेता हूँ। देखिए, जब सुभाषिस सर ने ये फाइव में प्लस फाइव में स्ट्रेटजी शेयर किया हुआ था तो उन्होंने एक बात बताया हुआ था कि जो ये अलर्ट कैंडल है, अलर्ट कैंडल के पहले अगर कोई कैंडल का फॉर्मेशन हुआ है, ठीक है, तो उस कैंडल के नीचे हमें यहाँ पर अपनी STOPLOSS को रखना होता है। अगर आपने सर की वीडियो ध्यान से देखा होगा तो आपने ये पॉइंट तो ज़रूर नोटिस किया होगा। सर ने ये पॉइंट बताया हुआ था कि अगर आपके पास मतलब जो ये अलर्ट कैंडल होता है, ये अलर्ट कैंडल और अलर्ट कैंडल के पहले अगर कोई कैंडल का फॉर्मेशन हुआ है तो उस कैंडल के नीचे या उस कैंडल के हाई पर, मतलब अगर हम बाई कर रहे होंगे, देखिए मतलब यहाँ पर आप समझिए, अगर हम बाई कर रहे हैं, जैसे यहाँ पर हम बाई कर रहे हैं तो ये एक कैंडल बना हुआ और उसके पहले हमारा यहाँ पर एक अलर्ट कैंडल बना हुआ है, ठीक है। तो हमें जो एसएल लगाना होगा ये इस कैंडल पर लगाना होगा, ये बाइंग साइड की तरफ बोल रहा हूँ। सेम ऐसे आप अगर यहाँ पर देखिए सेलिंग साइड की तरफ हमें क्या करना होगा, ये जो हमारा अलर्ट कैंडल के पहले ये कैंडल का फॉर्मेशन हुआ है, ये इस कैंडल, तो इस कैंडल के लो पर हमें एसएल लगाना होगा। पर यहाँ पर एक बात आपको ध्यान रखना है, इस कैंडल के नीचे, मतलब ये जो इसके पहले इस कैंडल के नीचे हम लोग एसएल तभी लगाएंगे जब हमारा जो एसएल होगा वो एसएल ज़्यादा पॉइंट्स का ना हो। अगर हम यहाँ पर आज के दिन हम एसएल को कैलकुलेट करें, देखिए ये हमारी कैंडल थी और इस कैंडल पर अगर हम लोग यहाँ पर एसएल लगाते तो देखिए यहाँ पर ये कितने पॉइंट की कैंडल थी, ऑलमोस्ट ये थर्टी सेवन पॉइंट्स की यहाँ पर ये हमारी कैंडल थी। और अगर हम इसको ये जो प्रीवियस कैंडल पर हम लोग यहाँ पे एसएल लगाते तो ये ऑलमोस्ट आप फिफ्टी पॉइंट्स यहाँ पर आप इसको मान सकते हैं। तो फिफ्टी पॉइंट्स का यहाँ पर हमारा एसएल हो जा एसएल हो जाता। तो यहाँ पर हम इस कैंडल पर, इस स्विंग पर हम अपने एसएल को लगा सकते थे। तो आगे से अगर आपको ऐसा कोई भी ट्रेड मिले तो आप लोग यही कीजिएगा कि यहाँ पर अगर अलर्ट कैंडल के पहले आपको कोई कैंडल दिख रहा है तो उस कैंडल के लो पर आपको एसएल लगा लेना है। अगर बाइंग साइड की तरफ मिले तो आपको हाई के ऊपर लगा लेना है। पर ये जो कैंडल हो, ये कैंडल जस्ट हमारे अलर्ट कैंडल के पहले होने चाहिए, ठीक है। और एसएल को आपको ध्यान रखना है, अगर प्रीवियस कैंडल पर एसएल लगाने पर जो हमारा एसएल पॉइंट्स है वो बहुत ज़्यादा हो जा रहा है, सौ पॉइंट्स के आसपास, ठीक है, तो बिल्कुल भी मत लगाइएगा। Fifty to fifty to sixty points तक रहता है तो आप यहाँ पे एसएल को लगा लीजिएगा, नहीं तो छोड़ दीजिएगा, क्लियर। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट्स, यही इंपॉर्टेंस पॉइंट था जो मुझे बताना था। आ, आगे से अगर आप इसको यूज़ करेंगे तो और अच्छा प्रॉफिट आप अर्न कर सकते हैं। अभी हम बात करते हैं निफ्टी फिफ्टी की। निफ्टी फिफ्टी में बात करने से पहले मैं यहाँ पर आपको एक सेटअप बताता हूँ। यहाँ पे सेटअप का फॉर्मेशन हुआ है, अगर आप यहाँ पे ध्यान से देखें, हाँ मेरी आवाज़ आज थोड़ा स्लो होगा तो प्लीज़ थोड़ा सा इसको मैनेज कर लीजिएगा। देखिए यहाँ पर अगर मैं यहाँ पर आज एक सेटअप का फॉर्मेशन हुआ है मार्केट में, जो मैंने स्कैल्पिंग स्ट्रेटजी बताया हुआ था, आप लोग अगर ध्यान से देखें तो पर देखिए जो ये चार तारीख का जो मार्केट था वो यहाँ पर ओपन हुआ था, उसके बाद मार्केट यहाँ पे नीचे आया, फिर मार्केट ये ऊपर की तरफ गया और यहाँ पर ये स्विंग बनाता हुआ मार्केट नीचे आ गया। तो हमें क्या करना होगा, ये जो इसका हाई लो है ये और ये जो हाई हमें ये मार्क कर लेना है। और फिर यहाँ पे आप ध्यान से देखें नेक्स्ट डे मार्केट देखिए इसी ये जो स्विंग हमने मार्क किया ये और ये इसी के बीच में ओपन हुआ और मार्केट इसी रेंज में ही वापस से आकर क्लोज कर दिया। आप सभी को अगर ध्यान होगा तो मैंने जो फाइव में स्कैल्पिंग स्ट्रेटजी आप सभी के साथ शेयर किया हुआ है, ये एग्जैक्ट उसी सेटअप के अकॉर्डिंग आज मार्केट में फॉर्मेशन हुआ है। तो कल अगर मार्केट कल अगर मार्केट ये जो रेंज मैंने मार्क किया इस रेंज के बीच में यहाँ पर कहीं भी ओपन होता है तो हमें स्कैल्पिंग स्ट्रेटजी में हम लोग यहाँ पर ट्रेड ले सकते हैं। अगर मार्केट थोड़ा सा ऊपर या इसके थोड़ा सा नीचे भी ओपन होता है तो भी हम यहाँ पे ट्रेड ले सकते हैं। तो कल के दिन हम लोग एक स्कैल्पिंग स्ट्रेटजी का जो सेटअप है उस पर हम लोग ट्राई कर सकते हैं वन मिनट के टाइम फ्रेम पर। पर हाँ, स्कैल्पिंग में वही लोग ट्रेड लेंगे जो जो क्या कहते हैं अपने कैपिटल को मैनेज कर पाएँ। और स्कैल्पिंग स्ट्रेटजी जो मैंने यहाँ पे शेयर किया हुआ है तो STOPLOSS को ट्रेल करने की टेक्निक बताया हुआ है कि कैसे आपको कॉस्ट टू कॉस्ट निकलना है, तो वो सारी स्ट्रेटजी का आपको यहाँ पे फॉलो करना है। ओके, तभी आप इसमें स्कैल्पिंग ट्रेड लीजिएगा, नहीं तो ट्रेड मत लीजिएगा। और इसमें आपको मैक्सिमम तीन एसएल देना है, तीन से ज़्यादा अगर एसएल हिट होता है तो आपको सिस्टम को क्लोज़ कर देना है। और इसमें जो हमें एसएल रखना है, एसएल ऑलमोस्ट थर्टी पॉइंट्स का ही एसएल लेना है। अगर थर्टी पॉइंट्स से ज़्यादा का एसएल होता है तो बिल्कुल भी एसएल मत लीजिएगा, वेट कीजिएगा। क्लियर। आप कल का अगर आप कल आप इसमें ट्रेड लेने की सोच रहे हैं तो ट्रेड लेने से पहले जो मैंने स्कैल्पिंग स्ट्रेटजी का वीडियो शेयर किया हुआ आप उसको एक बार एकदम ध्यान से देख लीजिए।
ठीक है, तभी ट्रेड लीजिएगा, ओवर ट्रेडिंग बिल्कुल ही नहीं करना है। अभी हम लोग बात करते हैं निफ्टी फिफ्टी की। तो देखिए निफ्टी फिफ्टी में आज बहुत अच्छा सेटअप बना हुआ था, फाइव में प्लस आर एस आई स्ट्रेटजी में, तो इसमें काफ़ी एस हुए। और अगर हम बात करें यहाँ पे, अगर हम यहाँ पे बात करें क्या कहते हैं फाइव में पुल बैक स्ट्रेटजी, तो यहाँ पर ये कल का ये जो लोअर स्विंग है ये, ठीक है, और ये अपर स्विंग को अगर हम यहाँ पे मार्क कर लेते हैं, ध्यान से देखिए, तो यहाँ पर हमने मार्क कर लिया। यहाँ पर मैं स्विंग को यहाँ पे दिखा भी देता हूँ। ये देखिए ये स्विंग है, ये कल का प्रीवियस स्विंग और ये आज का स्विंग। मार्केट ओपन होते ही यहाँ पर ये जो दोनों स्विंग था, क्योंकि ये ऊपर की तरफ मार्केट बना हुआ है, तो यहाँ पर हम लोग फिबोनाची को ऊपर की तरफ यहाँ पे मार्क करेंगे। आपको यहाँ पर दिख रहा होगा, यहाँ पर हम लोग को एक फाइव में पुल बैक स्ट्रेटजी का यहाँ पे सेटअप बना, पर यहाँ पे मार्केट ऊपर जाने के बाद इसमें हम लोग का एस एल हो गया। उसके बाद यहाँ पर एक सेटअप हम लोग को और बना हुआ है यहाँ पे मिला है, और इसमें जितने लोगों ने ट्रेड लिया होगा उन्होंने अच्छा सा प्रॉफिट यहाँ पर अर्न कर लिया होगा। यहाँ पर मार्केट ने almost one is to eight का हम लोग को यहाँ पर को प्रॉफिट दिया है, ठीक है। तो ये थे आज के दिन के मार्केट का व्यू। अगर आप सभी मेरे से प्राइस एक्शन सीखना चाहते हैं, अगर आप सभी मेरे से प्राइस एक्शन प्राइस एक्शन सीखना चाहते हैं तो नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मैं आपको एकदम डिटेल्स में सिखाऊंगा, जीरो से लेकर पूरा हीरो तक, पूरा एक एक पॉइंट्स मैं बताऊंगा। ये पूरा एक कोर्स की तरह होगा जिसको मैं, जिसमें मैं आपको पूरा डिटेल्स में एक एक पॉइंट्स को बताऊंगा और पूरा डॉट टू डॉट बताऊंगा इसमें कि एसएल कहाँ लगाना है, कितने पॉइंट्स का लगाना है। अगर आप, आपके कमेंट से मैं मोटिवेट होता हूँ तो मैं ज़रूर प्राइस एक्शन पर एक डेडिकेटेड वीडियो बनाऊँगा, ठीक है। और ये एक पार्ट में नहीं होगा, ये अप्रॉक्स टेन टू फिफ्टीन पार्ट्स में होगा। तो अगर आप सभी को प्राइस एक्शन सीखना है तो नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइए, ठीक है। और मैं ये प्राइस एक्शन सिखाने के बाद मैं यहाँ पर आप सभी को प्राइस एक्शन पर दो स्ट्रेटजी भी शेयर करूँगा। तो अगर आपको प्राइस एक्शन सीखना है तो नीचे आप कमेंट कर सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए मार्केट में बने रहिए और ट्रेड करते रहिए। Thank you traders.